हालो फ्रेंज हमारी आज के इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत हैं तो चले आज का वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंज आज हम जो डिजाइन बनाने वाले हैं उसके लिए मैंने ये कलर का फूल ले लिया है और क्रोशे खूल मैंने लिये है 3.25 एनि वोचे लिए आज का डिजाइन बनाना शुरू करते हैं तो पहले हम बना लेंगे फूर्ट चेंज ऐसे फूर्ट चेंज बना लिया और अभी देखिए फेंदे को ऐसे लेना है और यह जो फॉर्स्वाल अचीन है यहापे आना है धागे को ऐसे फूल करना है और फिर यह वान टाइम टू टाइम और यह थ्री टाइम तो यहापे हमने बना लिया है एक ट्रिबल अभी क्या करना है यहापे हमने पहले फाइफ चेंज बना लिया और अभी बनाएंगे फिर से 1, 2, 3, 4 फिर बना लिया 4 chains अगर आप ऐसे count करेंगे तो बनाने में बहुत ही आसाली होगी कि पहले 5 and then 4 अभी फिर से ये वाला pattern यहाँ पर बनाना है तो ये जो हमने 4 chains बनाएते तो इस 4 chains की जो 1st वाला है उसमें आ जाना है और अगर आप यहाँ से count करते हैं तो 6 वाला chain पर आपको आकर फिर से ये जो treble हमने बनाया है इसको फिर से यहाँ पर बना लेना है ऐसे अभी फिर से 1, 2, 3, 4, 5 and उसके बाद 1, 2, 3, 4 chains बना लिया फिर से 4 chains की फिर से 1st वाला पर आकर treble बना लेना है ऐसे और ऐसे आगे हम ऐसे बनाते जाएंगे और अभी देखिए फ्रेंज इसको हमने यहाँ पर ऐसे बना लिया और इसका ऐसे कुछ size नहीं है आप जिसके लिए इसको बना रहे हैं उसके सरके जो size है according to that आपको यह जो पहला वाला chain है इसको ऐसे बना लेना परेगा अभी यहाँ से हम बनाएंगे 4 chains 1, 2, 3, 4 ऐसे 4 chains हमने यहाँ पर बना लिया है अभी यहाँ से यहाँ पर आना है और ऐसे ही 2 times हम करेंगे यह देखे ऐसे और फिर ऐसे इसको एक साथ जोइन कर लेंगे यहाँ पर अभी देखिए यह जो 4 chains है और यह अभी जो हमने pattern बनाया उसके बीच में ऐसे gap है हमको यहाँ पर आना है और यहाँ पर आके ऐसे 2 times बना लेना है तो यह देखिए यहाँ पर हमने यह design बना लिया फिर से हमको फूर को ऐसे लेना है इस loop के अंदर आना है फूर को ऐसे खीचना है two times one and two ऐसे फिर इन सब को ऐसे करके join कर लेना है और अभी यह देखिए यह जो gap है यहाँ पर आके one and two ऐसे फिर सब को ऐसे एक साथ जोड लेना है और ऐसे हम five times यह पर बनाएंगे तो two times हमने already इस pattern को बना दिया अभी और three times ऐसे ही बनाएंगे one two ऐसे सब को एक साथ जोड लिया अभी यह gap में आना है one and two times धाके को ऐसे लेना है और फिर इसको ऐसे एक साथ जोड ना है यह देखिए ऐसे और अभी यह देखिए friends हमने यह पर इस design को five times बना लिया अभी यहां से हमको यह नेक्स वाला लूप है इसमें आना है ऐसे और फिर से इस design को हमको बना लेना है यह देखिए ऐसे पहले और फिर यही से एक बार और अभी दो तो यह देखिए तो अभी यह पूरे जो हमने chain बनाए है उसमें यह design को बना लिया है बनाते जाएंगे तो अभी यह देखिए friends हमने यहां से यहां तक यह पूरा ऐसे करके बना लिया है और अभी यहां से हम chain बनाएंगे one two three four five five chain यहां पर बना लिया और अभी आ जाना है यहां पर और ऐसे इसको join कर लेना है यह देखिए अभी फिर से यहां से हम one two three four five six seven eight nine ten और अभी यह देखिए friends यहां से यहां तक हमने chain बना लिया है और यहां पर हमने आना है और यह जो पीछे अगर हम count करें one two three four तो यहां से फोर फोर्थ chain पर आके ऐसे लागे को करके बना लेना है one two three four and यह लास्ट वाला ऐसे यहां पर वान चेंड बनाया और अभी यह देखिए उपर का यह जो स्टीच बना है यहां पर आ जाना है और फिर ऐसे वान सेंगल क्रोशें पना लेना है इस दिजाइन को हमने यहां तक बना लिया अभी यहां से हम फोर चेंड बनाएंगे one two three and four फोर चेंड बना कर फिर से यहां पर आ जाना है और उसको ऐसे जोन कर लिना है यह देखिए और अभी हर एक चेंड में आकर one one सिंगल क्रोशें हम बना लेंगे यह देखिए तो अभी यहां से यहां तक हम सिंगल क्रोशें बना के लेते हैं तो अभी यहां पर देखिए फ्रेंज हमने यहां से यहां तक बना लिया है और फिर से आगे है यह जो लूप है यहां पर और यहां पर हम बनाएंगे अभी one two three chains ऐसे और फिर इस पैटन को हम फिर से यहां पर बना लेंगे और ऐसे यह पूरा इस कर लेंगे तो अभी यह देखिए फ्रेंज मैंने यहां से यहां तक इस साइट भी पुरा बना कर तैयार कर लिया है तो अभी यहां पर बना लिया है four chains और इसको यहां पर हम ऐसे जॉइन कर लेंगे और फिर यहां से हम 30 chains बनाएंगे जैसे हमने यहां पर बनाया और यह design यहां पर भी बना कर लेते हैं और अभी यह देखिए फ्रेंज मैंने इसको पूरा बना कर तैयार कर लिया है अभी इसको हम और सजाएंगे तो इसके लिए हम यूज करेंगे ओफ वाइट पूल का यह तो मैंने यहां पर अल्रेटी देखिए यह जो बड़ा वाला पॉल बीड़े इसको ऐसे धागे में ले लिया है तो अभी क्या करेंगे तो अभी देखिए फ्रेंज इसको हम यहां पर जोइन करेंगे ऐसे करके इसको जोइन कर लिया और इसको अल्दर से ऐसे पीछे के तरफ ले लेना है ऐसे तो देखिए यहां पर यह जोइन हो गया अभी हमें चेन बना लेना है तो यहां पर मैंने फॉर चेन्स बना लिया है और अभी यहां पर ऐसे करके आएंगे और हम बनाएंगे पाफ स्टीच यह देखिए वान टाइम टू फॉर ऐसे चार बार हमने यहां पर ठागे को ले लिया और अभी सबको एक साथ ऐसे हम जोइन कर लिया इसको हम बाद में पीछे के तरफ टाइ कर देंगे तो अभी यहां से हम आ जाएंगे यहां पर यह देखिए और अभी इसको ऐसे करके यहां पर जोइन कर दिया तो देखिए कुछ ऐसा आज बना हमारा यह जो पार टन यहां पर तो देखा कितना संदर लग रहा है और अभी दखी फ्रेंड्स इसको यहां पर जोइन कर लेने के बार इसको हमको फूरा ऐसे बड़ा कर लेना है और यह पे अभी हम लगाने वाल यह बोती तो ऐसे इसको ऐसे करके इसको हमने लगा लिया उछार को फोरा सा फूल करके इसको यह पे एड्ज्स कर लेंगे ऐसे और अभी हम आ जाएंगे यह जो next वाला pattern है यहाँ पर ऐसे देखिए फिर इसके अंदर से पूल को लेना है ऐसे और फिर इसके अंदर से इसको ऐसे करके लेना है तो फिर यह इधर बिलकुल fix हो जाएगा तर अभी हम इसको देखिए ऐसे यहाँ पर set कर दिया तो अभी हँचे यह हिलेगा नहीं कि देखिए कितना सुन्धर लग रहा है अभी और फिर से यही pattern यहाँ पर बना लेना है तो फिर से हम यहाँ पे 1, 2, 3, 4 पहले 4 चेंज बना लिया और फिर यहाँ पे जाय से हमने पफ बना थे वो वाला पफ फिर से यहाँ पे बना लेंगे और यह देखिए फिर से हमने यहाँ पे और एक पाफ ऐसे बना लिया और अभी इसको यहाँ पे आके जॉइन कर लेंगे ऐसे यह देखिए फिर से यह वाला पैटर्न यहाँ पे बन गया और ऐसे हम आगे बनाते जाएंगे और यह देखिए फ्रेंज हमने यहाँ से यहाँ तक इस डिजाइन को पूरा बना लिया है देखिए कितना सुंदर बना है अमारा आज का यह डिजाइन और यह एक बहुत ही प्यारा सा हिट बैंड तैयार होके आया है तो अभी यहाँ से हम पूर को करेंगे कट इसको ऐसे पीछे के तरफ लेके आएंगे और यहाँ पर इसको अच्छे से अभी टाइ कर देंगे पीछे के तरफ इस तरफ पर और इस तरफ तो यह देखिए फ्रेंज तैयार हो गया है हमारा आज का यह प्यारा सा हीट बैंड देखिए कितना सुंदर बना है तो यह अब किसी के लिए भी घर पर बना सकते हैं कोई पर इसके लिए निदी बिए है यहेड भेंड बहुत ही सुंदर लगेगा तो हमरा आज का यह दिजैन अगर आपको अच्छ लगा है अच्छ का यह वीडीयों अगर आपको अच्छ लगा है तो जरूर से जरूर इस वीडियो को बहुत सारा लॉक कर देना शेयर कर लेना औ बाइब बाइब बाइब